आज की इस वीडियो में ITI instructor mechanical का एग्जाम पेपर दिया गया है, जिससे कि आप अपने एग्जाम यह तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रत्यागामी इंजन की तुलना में गैस टरबाइन इंजन की स्नेहक खपत होती है। इसके ऑप्शन है आ समान, बी एक बटा बीस, सी एक बटा दस, डी एक बटा तीस। इसका सही उत्तर है एक बटा तीस। अगला प्रश्न है, किसी धरन बिंदु पर बंकन प्रतिबल की तीव्रता के समानुपाती होती है। इसके ऑप्शन है आ उदासीन अक्ष से दूरी, बी धरन के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, सी धरन की लंबाई, ई ध्रुवीय जड़त्व आघूर्ण। इसका सही उत्तर है उदासीन अक्ष से दूरी। अगला प्रश्न है, तीन प्रकार के लिंक कौन से हैं? इसके ऑप्शन है आर क्रॉस, दृढ़ और द्रव, बी दृढ़, प्रत्यास्थ और द्रव, सी दृढ़, फ्लेक्सिबल और द्रव, ई सामर्थ्य, दृढ़ और फ्लेक्सिबल। इसका सही उत्तर है दृढ़, फ्लेक्सिबल और द्रव। अगला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल के लिए एकरमैन स्टीयरिंग गियर किसका उदाहरण? इसके ऑप्शन है अ दो टर्निंग युग्मों वाली गतिज श्रृंखला का, बी तीन टर्निंग युग्मों वाली गतिज श्रृंखला का, सी चार टर्निंग युग्मों वाली गतिज श्रृंखला का, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है चार टर्निंग युग्मों वाली गतिज श्रृंखला का। अगला प्रश्न है, एक ही प्रकार के उत्पादन के बड़े पैमाने पर बनाने की विधि कहलाती है। इसके ऑप्शन है A job production, B batch production, C सतत प्रोडक्शन, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सतत प्रोडक्शन। अगला प्रश्न है, ऑटोमोबाइल के क्लचों में किस प्रकार के स्प्रिंगों का प्रयोग होता है? इसके ऑप्शन है आ स्तरित स्प्रिंग, बी सर्पिल स्प्रिंग, सी बंद कुंडलित helical spring, D disc spring. इसका सही उत्तर है बंद कुंडलित हेलिकम स्प्रिंग। अगला प्रश्न है, प्राय प्रक्षालित की मोटाई कितनी ली जाती है?
इसके ऑप्शन है आ शून्य डॉट फाइव डी, बी शून्य डॉट ट्वेंटी फाइव डी, सी चार डॉट फिफ्टीन डी, डी शून्य डॉट शून्य फाइव डी। इसका सही उत्तर है चार डॉट फिफ्टीन डी। अगला प्रश्न है, एक पिंड का कोणीय त्वरण होता है। इसके ऑप्शन है आ विस्थापन परिवर्तन की दर, बी वेग परिवर्तन की दर, सी कोणीय वेग परिवर्तन की दर, डी संवेग परिवर्तन की दर। इसका सही उत्तर है कोणीय वेग परिवर्तन की दर। अगला प्रश्न है, जब किसी पिंड के कण एक वक्रीय पथ पर गतिमान होते हैं तो गति कहलाती है। इसके ऑप्शन है आ वृत्तीय, बी वक्ररेखीय, सी सरल रेखीय, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है वक्ररेखीय। अगला प्रश्न है, कोर की शील्डिंग के लिए कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है आ कंक्रीट, बी मोटी मेल्बेनाइज्ड शीट, सी ताम्र शीट, डी एल्यूमिनियम शीट। इसका सही उत्तर है मोटी मेल्बेनाइज्ड शीट। अगला प्रश्न है, गैसों में ऊष्मा संवहन किसके कारण होता है? इसके ऑप्शन है आ अणुओं के प्रत्यास्थ के प्रभाव के कारण, बी इलेक्ट्रॉन के गति के कारण, सी द्रव के विभिन्न भागों की मिश्रित गति के कारण, डी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों के कारण। इसका सही उत्तर है अणुओं के प्रत्यास्थ के प्रभाव के कारण। अगला प्रश्न है, एयरक्राफ्टों में प्रयोग होने वाला कूलिंग सिस्टम होता है। इसके ऑप्शन है आ वाष्प संपीड़न तंत्र, बी वाष्प अवशोषण तंत्र, सी वायु चक्र प्रशीतन तंत्र, डी भाप जेट जल वाष्प तंत्र। इसका सही उत्तर है भाप जेट जल वाष्प तंत्र। अगला प्रश्न है, जेट इंजन में प्रणोद शक्ति और दी गई ऊष्मा का अनुपात कहलाता। इसके ऑप्शन है आ ऊष्मीय दक्षता, बी समग्र दक्षता, सी यांत्रिक दक्षता, डी प्रणोद दक्षता। इसका सही उत्तर है ऊष्मीय दक्षता। अगला प्रश्न है, जलोच्छाल किसमें होता है? इसके ऑप्शन है आ अधिकतम वेग, बी न्यूनतम वेग, सी क्रांति वेग, डी औसत वेग। इसका सही उत्तर है क्रांति वेग। अगला प्रश्न है, जलोच्छाल किसमें होता है? इसके ऑप्शन है आ एक पाइप में, बी एक बंद चैनल में, सी एक खुली चैनल में, डी एक वेंचुरी मीटर में। इसका सही उत्तर है एक खुली चैनल में। अगला प्रश्न है, एक उथली चैनल में पृष्ठ तनाव के कारण उत्पन्न तरंग होती है। इसके ऑप्शन है आ ग्रेविटी तरंग, बी कैपिलरी तरंग, सी प्रत्यास्थ तरंग, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है कैपिलरी तरंग। अगला प्रश्न है, वियर पर मुक्त नापे की तुलना में आसंजित नापे में निस्सरण की मात्रा। इसके ऑप्शन है आ अधिक होती है, बी कम होती है, सी समान होती है, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है अधिक होती है। अगला प्रश्न है, सैद्धांतिक निस्सरण की तुलना में एक प्रत्यागामी पंप का वास्तविक निस्सरण होता है। इसके ऑप्शन है आ अधिक, बी कम, सी समान, डी कोई नहीं। इसका सही उत्तर है कम। अगला प्रश्न है, शक्ति वायुयानों में रॉकेट इंजन का प्रयोग नहीं होता है क्योंकि इसके ऑप्शन है आ इसकी उच्च ईंधन के खपत के कारण, बी इसके बड़े मुख क्षेत्रफल के कारण, सी इसके आपेक्षिक भारी भार पावर आउटपुट के कारण, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है इसकी उच्च ईंधन के खपत के कारण। अगला प्रश्न है, टर्बोजेट ईंधन द्वारा उत्पन्न क्षेप बढ़ाया जा सकता है। इसके ऑप्शन है आ कंप्रेसर इनलेट पर वायु धारा में जल अंतःक्षेपित कर, बी कंप्रेसर प्रवेश पर वायु धारा में एल्कोहल अंतःक्षेपित कर, सी टरबाइन और निकास नोजल के बीच ईंधन जलाकर, डी उपर्युक्त सभी, ई इनमें कोई नहीं। इसका सही उत्तर है उपर्युक्त सभी।
अगला प्रश्न है, यदि दो संरेखीय बल P और Q एक वस्तु पर एक ही दिशा में सक्रिय हो तो उनका परिणाम होगा। इसके ऑप्शन है A P minus Q, B P two plus Q, C P plus Q, D P गुणा Q। इसका सही उत्तर है P plus Q। अगला प्रश्न है, आंतरिक दाब के कारण मोटे सिलेंडर में उत्प्रेरित हुक प्रतिबल लेना होगा। इसके ऑप्शन है आ संपीड़ीय, बी तन्नीय, सी अपरूपण, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है तन्नीय। अगला प्रश्न है, बाह्य बल के कारण एक मोटे सिलेंडर में उत्प्रेरित हुक प्रतिबल होगा। इसके ऑप्शन है आ संपीड़ीय, बी अपरूपण, सी तन्नीय, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है संपीड़ीय। अगला प्रश्न है, एक वृत्ताकार परिच्छेद का एक्स अक्ष पर जड़त्व आघूर्ण वाई अक्ष पर जड़त्व आघूर्ण की तुलना में कितना होता है? इसके ऑप्शन है आ अधिक होता है, बी कम होता है, सी समान होता है, डी कुछ कहा नहीं जा सकता। इसका सही उत्तर है समान होता है। तो अभी की इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।